अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज हम लोग लेकर आए हैं आप लोगों के लिए Thermal Printer Roll Bluetooth Printer. ठीक है, इसको कनेक्ट करने का तरीका, ब्लूटूथ पे जाएंगे हम। ब्लूटूथ पे जाने के बाद P M P M T P two इसको कनेक्ट करेंगे। पहले से ये कनेक्ट हुआ हुआ है। ठीक है, तो अब इसकी जो एप्लीकेशन है, इसकी एप्लीकेशन है वाई पी आर की, ये है एप्लीकेशन इसकी। ठीक है, इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद थ्री डिजिट्स पे जाएंगे। ठीक है, उसके बाद जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद इनवॉइस प्रिंट पर जाएंगे। इनवॉइस प्रिंट के बाद जाने के बाद सेल डिफ़ॉल्ट प्रिंटर को इसको कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, कनेक्ट करने के बाद जाएंगे हम thermal printer page size. Page size पे जाने के बाद हम लोग इसको सिलेक्ट करेंगे 58 mm। 58 mm के बाद हम जाएंगे रेगुलर करेंगे इसको। उसके बाद हम इनवॉइस पे जाएंगे। इनवॉइस पे जाने के बाद हम प्लस का निशान है, इसको प्लस करेंगे, सॉरी ऐड सेल करेंगे। ऐड सेल के बाद कस्टमर का आपका नेम आ जाएगा, कौन सा कस्टमर है। अभी हम टेस्टिंग कर रहे हैं the Paper Roll से। ठीक है, अमाउंट क्या है, फिफ्टी रुपीज़, तो फिफ्टी रुपीज़। ठीक है, फिफ्टी रुपीज़ ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद सेव करेंगे। सेव करने के बाद ये हमारी इनवॉइस जनरेट हो जाएगी। ठीक है, अब हमें इसके प्रिंट निकालना है, तो ये प्रिंट का ऑप्शन है, प्रिंट करेंगे। ठीक है, ये आप देख सकते हैं ये प्रिंट निकल चुका है। ठीक है, दोबारा ट्राई कर लेते हैं, ये प्रिंट निकल गया। ठीक है, और अगर आपको सिर्फ सिंपल लिखना है तो सिंपल लिखने के बाद एक Bluetooth Printer के नाम से एक एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पे, हम कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पे, the Paper Roll testing, ये हमने लिखा हुआ है पहले से ना। ठीक है, इसको करेंगे फाइंड डिवाइस। फाइंड डिवाइस करने के बाद आपको ये इस Bluetooth Printer का मिल जाएगा यहाँ से एम टी पी टू। ठीक है, ये हो गया कनेक्टेड। अब कनेक्टेड के बाद हमें इसका प्रिंट निकालना है, तो इसको हम फाड़ देते हैं। फाड़ने के बाद एक प्रिंट निकाल देते हैं। ठीक है, ऐसा प्रिंट निकल जाएगा। आप, आप कुछ भी इस पर टाइप कर सकते हैं, कुछ भी आपकी जो कंपनी नेम है, कस्टमर नेम है, वो कुछ भी लिख के सिंपल से print. Okay, thank you for.